हेल्दी रहने के लिए हमें पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन्स और विटामिन्स की जरूरत है, इसीलिए हम हमेशा रोज के खाने में भरपूर प्रोटीन और विटामिन मिले ऐसा खाना खाते हैं। लेकिन कभी-कभी बढ़ती उम्र के साथ हमारे शरीर से कुछ विटामिन की मात्रा कम होने लगती है। ईयरली मेडिकल चेकअप के दौरान पता चला कि बहुत से लोगों में विटामिन डी की मात्रा कम दिखाई देती है। विटामिन डी की डेफिशिएंसी से बोन्स कमजोर होने के सिवा और कोई परिणाम भी होते हैं। हमारे शरीर के लिए विटामिन डी बहुत जरूरी है, इसीलिए ये हमें Sun से फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। इसीलिए आज के वीडियो में हम देखेंगे कि विटामिन डी का लेवल बॉडी में कम क्यों नहीं होना चाहिए। लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल AskIGuru को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के वक्त में बहुत लोगों में विटामिन डी की कमी पाई जाती है, इसीलिए ऐसा कह सकते हैं विटामिन डी की डेफिशिएंसी एक बीमारी की तरह है। ऐसी क्या वजह हो सकती है कि विटामिन डी सिर्फ एक डेफिशिएंसी ना होके बीमारी है? ऐसे कहने की बहुत सी वजह है, क्योंकि विटामिन डी सिर्फ हमारे बोन्स के लिए जरूरी नहीं है, बल्कि विटामिन डी का लेवल प्रॉपर होगा तो उससे डायबिटीज की रिस्क भी कम होती है। विटामिन डी हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपके बॉडी में विटामिन डी पर्याप्त होगा तो इम्यून इन्फेक्शन होने से सुरक्षित रखता है। इसके सिवा हेल्दी प्रेगनेंसी के लिए भी विटामिन डी बहुत जरूरी होता है। प्रेगनेंसी के दौरान सफिशिएंट विटामिन डी होगा तो जेस्टेशनल डायबिटीज होने के चांसेस भी कम होते हैं। अब सवाल ये आता है, विटामिन डी हमारे लिए इतना जरूरी है तो उसको प्रॉपर क्वांटिटी में रखने के लिए क्या करें? विटामिन डी की कमी पूरी करने के लिए सनलाइट में बीस से तीस मिनट रहना अच्छा ऑप्शन है। उसके सिवा विटामिन डी के सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं, लेकिन सिर्फ सप्लीमेंट्स लेने से विटामिन डी की डेफिशिएंसी पूरी नहीं होगी। उसके साथ मैग्नीशियम रिच फूड्स जैसे कि spinach, wheat grains, nuts, black beans की भी जरूरत रहती है। मैग्नीशियम विटामिन डी के उपयोग में मदद करता है। इसके सिवा नॉन वेजिटेरियन लोगों के लिए fish, liver, egg yolks, cheese जैसी चीजों से भी विटामिन डी मिलता है। हमारे बॉडी को सभी पौष्टिक तत्व जरूरी होते हैं, लेकिन विटामिन ज्यादा जरूरी होता है। विटामिन डी से तो बोन स्ट्रॉन्ग रहते ही है, उसके सिवा और क्या इम्पोर्टेंस है वो भी हमने देखा है। इसीलिए अपने बॉडी में विटामिन डी हमेशा पर्याप्त मात्रा में रखें और उसके विटामिन डी वाले फूड्स रोज खाया करें। तब विटामिन डी से जुड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।